नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ समेत पाँच राज्यों में अगले महीने विधानसभा चुनाव होने हैं। इन चुनावों को लोकसभा चुनाव 2024 से पहले सेमीफाइनल के रूप में देखा जा रहा है। कुछ एक जगहों पर चुनाव की तारीखें अलग-अलग हैं, लेकिन मतगणना एक ही दिन यानी 3 दिसंबर को होना है। इससे पहले यहाँ पर तैयारियां काफी तेज हो चुकी हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में एक बड़ी टक्कर और एक बड़ी जंग देखने को मिल रही है। इसी बीच आपको बता दें कि इन तीन राज्यों में एक सर्वे किया गया और सर्वे के मुताबिक एक बड़ी पार्टी यहां पर जीतती हुई नजर आई। वहीं आपको बता दें कि कई सवाल भी पूछे गए, जिसमें सवाल ये भी था, क्या एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के चुनावों में बीजेपी को, बीजेपी जो अपने सांसदों को टिकट दे रही है, क्या ये मास्टर स्ट्रोक के रूप में देखा जा रहा है? तो तमाम तरीके से देखा जाए तो यहाँ की जनता ये कहती हुई नजर आ रही है 80% की हाँ, ये एक दिमागी गेम है जिसमें भारतीय जनता पार्टी एक बड़ा कदम उठाती हुई नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ कई और बड़े सवाल पूछे गए, जिसमें ये दावा किया गया कि बेशक यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी अपने सांसदों को दोबारा चुनावी मैदान में उतार दे, लेकिन छत्तीसगढ़ और राजस्थान और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को मात देने के लिए कांग्रेस पार्टी जमीनी मुद्दों को उठाते हुए चुनाव जीतती हुई नजर आएगी। आपको बता दें कि यहाँ पर कई बड़े सवाल भी पूछे गए कि क्या बीजेपी 2024 लोकसभा चुनाव में भी नए चेहरों को मौका देगी? तो वहीं देखा जाए तो नए चेहरों को मौका यहाँ पर दिया तो जा रहा है, लेकिन एक तरीके से ये भी देखा जाए तो पुराने चेहरों को दरकिनार भी किया जा रहा है। जैसे राजस्थान में वसुंधरा की बात कही जाए तो उन्हें अभी तक टिकट नहीं दिया गया है। वहीं मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात कही जाए तो भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक नया चेहरा तो है, लेकिन कांग्रेस से भारतीय जनता पार्टी में आके ये एक पुराना चेहरा बन जाते हैं, जिससे ये दावा किया जा रहा है कि अभी तक पुराने चेहरों को दरकिनार इसलिए किया जा रहा है क्योंकि नए चेहरों को यहाँ पर मौका देने के लिए भारतीय जनता पार्टी आगे आ रही है। तो ये खामियाजा उन्हें इन चुनावों में भुगतना पड़ सकता है। तो ये सर्वे में सामने आया है कि कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी से कई कदम आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है और भारतीय जनता पार्टी अपने इन्हीं गेम में फंस चुकी है, जिसकी वजह से उनके ही यहाँ पर नेता उनसे नाराज दिखाई दे रहे हैं। अब आपको क्या लगता है कि ये जो सर्वे सामने आया है, क्या वाकई यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की जो हार दिखाई दे रही है, वाकई यहाँ पर हार होती हुई नजर आएगी? कांग्रेस पार्टी जीतती हुई तमाम राज्यों में नजर आएगी? क्या लगता है आपको विधानसभा चुनाव को लेकर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।